डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर टेंथ की प्रॉब्लम्स। टॉपिक है सर्कल्स। बेटे, हम अपने डेली लाइफ में काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट्स को अपने आसपास देखते हैं, जैसे wheel, clock, keyring, button, bangles, coins etcetera. ये सारे जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो सर्कुलर शेप में होते हैं, टू डायमेंशनल होते हैं। तो आइए सर्कल्स और उससे रिलेटेड जो टर्म्स हैं, जो की पॉइंट्स हैं, उनको समझते हैं। सबसे पहले बेटा हमें ये पता होना चाहिए कि सर्कल किसे कहते हैं, ठीक है ना। जो सर्कल होता है वो काफ़ी सारे पॉइंट्स की कलेक्शन होता है, एक पाथ होता है, एक रास्ता होता है। जो सारे पॉइंट्स होते हैं वो एक फिक्स्ड पॉइंट से फिक्स्ड डिस्टेंस पे होते हैं, ठीक है ना। Circle is the collection of all the points in a plane which are at a constant distance, fixed distance from this point O. O is called center of the circle and OP fixed distance is called radius of the circle. ठीक है, ये आपको फिगर में नजर आ रहा है। यहाँ पे O को आप कहते हैं centre of the circle and OP है वो फिक्स्ड डिस्टेंस है, इसको आप कहते हैं रेडियस ऑफ द सर्कल। और एक सर्कल में इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होते हैं, अनकाउंटेबल पॉइंट्स होते हैं। ओके, सर्कल एक प्लेन फिगर होती है बेटे। A circle divides the plane on which it lies into three parts. एक सर्कल है जो प्लेन पे लाई करता है, वो उसको थ्री पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड करता है एक तरह से। जैसे आप देखिए, एक तो होता है सर्कल का इंटीरियर पार्ट, एक होता है ऑन द सर्कल और एक होता है exterior part of the circle. हम यहाँ पे कोई अगर पॉइंट लेंगे तो वो सर्कल के इंटीरियर पार्ट में होगा। अगर आप कोई भी पॉइंट है उसकी सरकमफ्रेंस पे लेंगे, उसकी बाउंड्री पे लेंगे, सर्कल पे लेंगे तो वो हो जाएगा ऑन the circle. अगर आप कोई भी पॉइंट है वो बाहर की तरफ लेंगे तो वो उसके एक्सटीरियर रीजन में होगा। ओके, अब आप इस फिगर में देखिए पी क्यू क्या है। पी क्यू है एक chord of the circle. Circle की बाउंड्री पे, सर्कल पे अगर आप दो पॉइंट लेते हैं और उसको आप ज्वाइन करते हो तो जो स्ट्रेट लाइन आपके पास आती है उसको आप कहते हैं कॉर्ड ऑफ द सर्कल। इसी तरह ए बी भी एक कॉर्ड है, लेकिन वो सर्कल के सेंटर से पास हो रही है और बिगेस्ट कॉर्ड है, तो जो बिगेस्ट कॉर्ड होती है सर्कल की उसको आप कहते हैं डायमीटर ऑफ द सर्कल। ठीक है ना, diameter of the circle is the biggest chord.
अब आप नेक्स्ट फिगर में देखिए, यहाँ पे हमारे पास पी क्यू क्या है, एक आर्क है, छोटी आर्क है। सर्कल की सरकमफ्रेंस का जो भाग है उसको आप कहते हैं आर्क, ठीक है ना। ये कर्व की फॉर्म में है, ये स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में नहीं है, ठीक है ना। तो पी क्यू क्या है कि माइनर आर्क है, माइनर आर्क पी क्यू। और यहाँ पे अगर आप इसको देख रहे हैं, यहाँ पे पी आर क्यू, इसको आप कहेंगे major arc of the circle, ठीक है। अब बेटे इस फिगर में देखिए, इस सर्कल के अंदर जो सर्कल की कॉर्ड है और आर्क के बीच का जो घिरा हुआ भाग है, छोटे वाला जो भाग है, ठीक है ना, उसको आप कहेंगे माइनर सेगमेंट, ठीक है ना। यानी सेगमेंट है वो किस पार्ट को कहते हैं, सर्कुलर फॉर्म में एक कॉर्ड और आर्क के बीच का जो घिरा हुआ भाग है, माइनर आर्क है तो हम उसको कहेंगे माइनर सेगमेंट। मेजर आर्क, ठीक है, और कॉर्ड का जो भाग है, बीच वाला जो भाग है, सर्कुलर पोर्शन आपको जो नज़र आ रहा है, उसको आप कहेंगे major segment, major segment and minor segment. यहाँ पे देखिए ये है माइनर सेक्टर और ये जो बाकी बच रहा है इसको कहेंगे मेजर सेक्टर। सेक्टर किसे कहते हैं? जो सेक्टर होता है वो दो रेडियस और आर्क के बीच का भाग होता है। आप यहाँ पे देखिए पी ओ क्या है, रेडियस है, और ओ क्यू क्या है, ये भी रेडियस है। यानी सर्कल की रेडियाई, ये दो रेडियस को हम कहेंगे रेडियाई, और आर्क के बीच का जो घिरा हुआ भाग है उसको आप कहेंगे माइनर सेक्टर, ठीक है ना। जहाँ पे वर्ड आता है सेक्टर तो उसका मतलब होता है माइनर सेक्टर, ठीक है ना। हमारे पास जो बड़ी आर्क है और दो रेडियस के बीच का जो घिरा हुआ भाग है उसको आप कहेंगे major sector of the circle, okay. तो बेटा ये सर्कल से रिलेटेड की पॉइंट्स हैं, आप इनको अच्छे से देख लीजिए, समझ लीजिए। वीडियो को पॉज करके आप अच्छे से इसको समझ सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में सर्कल को डिफाइन किया है। अब आप फिगर को देखिए, फिगर में ओ ए क्या है, ये फिक्स्ड डिस्टेंस है, ठीक है ना। ओ है centre of the circle, O A है बेटा radius, radius of the circle. B C क्या है फिगर में, रेडियस का डबल, जिसको आप कहते हैं diameter of the circle, okay. Diameter क्या है, biggest chord of the circle. Chord हम डिस्कस कर चुके हैं कि कॉर्ड क्या होता है। जब आप सर्कल की बाउंड्री पे दो पॉइंट लेते हैं कहीं भी, जैसे आपने दो पॉइंट लिया उसको ज्वाइन किया, तो ये जो लाइन सेगमेंट है ये कॉर्ड कहलाता है। डी ई क्या है, कॉर्ड है यहाँ पे। और डायमीटर क्या होती है, diameter biggest chord of the circle होती है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स क्या होते हैं? Circles having same centre but different radii is known as concentric circle. Concentric जो सर्कल्स होते हैं वो क्या होते हैं? उन सभी सर्कल्स का एक ही सेंटर होता है लेकिन रेडियस अलग अलग होती है। आप फिगर में देखिए, R one, R two, R three, ये अलग अलग सर्कल हैं, C one, C two, C three, उनकी रेडियस है ये, ठीक है ना, रेडियाई है अलग अलग, लेकिन सभी सर्कल्स का एक ही सेंटर है। तो इस तरह के जो सर्कल्स होते हैं उनको आप कहेंगे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। जहाँ कहीं भी आप देखते हैं कि खड़े पानी में जहाँ कोई फोर्स नहीं होता है और आप कोई भी चीज़ ऊपर से फेंकते हैं तो काफ़ी सारे सर्कल्स बनते हैं, तो वो जो सारे सर्कल्स होते हैं वो कंसेंट्रिक सर्कल्स ही होते हैं, क्योंकि सभी सर्कल्स का सेंटर क्या होता है, एक ही पॉइंट होता है, लेकिन सभी की रेडियस अलग अलग होती है। ओके, अब सरकमफ्रेंस क्या होती है? जो सर्कल की बाउंड्री होती है, length of boundary of a circle is called circumference of the circle, जिसको आप सी से दिखाते हैं, ठीक है ना। Length of complete circle is called circumference. Formula क्या होता है? टू पाई आर, क्योंकि लेंथ होती है तो हम यूनिट लगाएंगे, यूनिट सिंपल। और पाई क्या है? कांस्टेंट वैल्यू। सभी सर्कल्स के लिए जो ट्रू होती है वैल्यू उसको आप कहते हैं पाई। और ये जो पाई की वैल्यू होती है ये क्या होती है? सी बाई डी। अगर आप किसी भी सर्कल की सरकमफ्रेंस को उसके डायमीटर से जो डिवाइड करते हैं ना, तो जो भी रिजल्ट होता है बेटा वो कांस्टेंट वैल्यू होती है, उसको आप पाई कहते हैं, ठीक है। ये वैल्यू सभी सर्कल्स के लिए ट्रू होती है। अब आर्क किसे कहते हैं? A piece of a circle between two points is called an arc. आप देखते हैं कि जो सरकमफ्रेंस का पोर्शन जो होता है उसको आप आर्क कहते हैं। सर्कल का जो पोर्शन होता है सरकमफ्रेंस का, बाउंड्री का, उसको आप कहेंगे आर्क, ठीक है ना। Between two points is called arc. यहाँ पे फिगर में जो आपको नज़र आ रही है पी क्यू क्या है? माइनर आर्क, छोटी आर्क है। यहाँ पे पी आर क्यू क्या है? बड़ी आर्क है, मेजर आर्क, उसको आप इस तरह से दिखाएंगे ज्योमेट्रिकली। इसी तरह हम major sector, minor sector, major segment और माइनर सेगमेंट को देख सकते हैं। फिगर में आप देखिए, सेक्टर में क्या होता है, दो रेडियस, ठीक है ना, रेडियाई और आर्क के बीच का घिरा हुआ भाग है, यहाँ पे सेक्टर कहेंगे इसको, छोटे वाला सेक्टर और बड़े वाला सेक्टर। छोटे वाला सेक्टर को कहेंगे आप मेजर सेक्टर और बड़े वाले कहेंगे, सॉरी, छोटे वाले सेक्टर को आप कहेंगे माइनर सेक्टर और बड़े वाले को कहेंगे major sector of the circle. Segment, ठीक है ना, एक आर्क का और कॉर्ड का जो घिरा हुआ भाग है, बड़े वाला जो पोर्शन है आपको नज़र आ रहा है, इसको आप कहेंगे मेजर सेगमेंट, ठीक है ना। और सर्कल के एरिया में से अगर आप मेजर सेगमेंट का एरिया माइनस कर देंगे तो माइनर सेगमेंट का एरिया आ जाएगा, ठीक है ना। तो सेगमेंट किसे कहेंगे? एक कॉर्ड का और आर्क का जो घिरा हुआ भाग है उसको आप कहेंगे segment of the circle. Okay, तो बेटा इस वीडियो में हमने चैप्टर टेंथ के जो की पॉइंट्स हैं सर्कल से रिलेटेड फर्स्ट और सेकंड एक्सरसाइज के जो की पॉइंट्स हैं उनको अच्छे से डिस्कस किया है। सर्कुलर टर्म्स को आप इनको अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.